नमस्कार, आप देख रहे हैं NYOOOZ. मैं निहारिका शाहदेव हाजिर हूं खबर दिन भर में मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ की तमाम बड़ी खबरों के साथ। शुरुआत करते हैं पहली खबर से। मध्य प्रदेश में हो रही लगातार बारिश से कई जिलों में आई बाढ़, राजधानी भोपाल में डूबा रेलवे अंडरब्रिज। मध्य प्रदेश के सीधी में बीस हजार की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार हुए महिला बाल विकास विभाग के स्टेनो दीप नारायण पटेल। मध्य प्रदेश के indore में भोजपुरी एक्ट्रेस अलीना शेख को उसके पति ने सौ रुपए के स्टाम्प पेपर पर दिया तलाक। छत्तीसगढ़ के रायपुर में अंतागढ़ पर टेप कांड में रेत देर रात से शुरू हुए ड्रामे के बाद ब्लैकमेलिंग और फिरौती में मुख्य गवाह रहे फिरोज सिद्दीकी हुए गिरफ्तार। मध्य प्रदेश के indore में ट्रैफिक सूबेदार को भारी पड़ा कांग्रेस मंत्री के भतीजे का चालान काटना, ट्रैफिक सूबेदार का हुआ ट्रांसफर। मध्य प्रदेश के रीवा में त्युंथर पुलिस चौकी के महज 50 कदम की दूरी पर हो रहा था अवैध खनन। मध्य प्रदेश के jabalpur में पहली कक्षा से लेकर आठवीं तक के विद्यार्थी स्कूल में पढ़ेंगे अखबार, राज्य शिक्षा केंद्र ने लिया यह फैसला। मध्य प्रदेश के 134 बच्चों वाले स्कूल में आ, स्कूल में बच्चे और शिक्षक खुद की उगाई हुई खाते हैं सब्जियां। मानव संसाधन विभाग भी हुआ यहाँ करा चुका है अध्ययन। छत्तीसगढ़ में धमतरी में दो लग्जरी बसों में हुई टक्कर, जिसकी वजह से दो लोगों की हुई मौत। मध्य प्रदेश के indore में एक साथ लापता हुए पांच बच्चे सात घंटे बाद मुस्कुराते हुए बोले मंदिर चले गए थे। अब खबर विस्तार से। मध्य प्रदेश में लगातार बारिश हो रही है, जिसकी वजह से कई जिलों में बाढ़ आ गई है। वहीं बारिश के चलते भोपाल के करोंड रेलवे अंडर ब्रिज में पानी भर गया है और इसकी वजह से यहां के वाहनों की आवाजाही रुक गई है। साथ ही भोपाल रेलवे स्टेशन पर बने पार्सल रूम में भी पानी भर गया है और पार्सल रूम में रखा सामान पूरी तरह भीग गया है। आपको बता दें, सोमवार रात तेज बारिश होने से शहर के दो दर्जन से अधिक हिस्सों में जलभराव की समस्या हो गई है। वहीं राज्य भवन समेत कई जगह पेड़ गिरने की खबर आई है। अगली खबर, जहां लोकायुक्त पुलिस ने सीधी जिले में महिला बाल विकास विभाग के स्टेनो दीप नारायण पटेल को बीस हजार रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। स्टेनो ने आंगनवाड़ी में नियुक्ति के लिए पचास हजार रुपए की घूस मांगी थी और उसमें से दस हजार रुपए वो एडवांस भी ले चुका था। आज वो बीस हजार रुपए की जब दूसरी किस्त ले रहा था, तभी लोकायुक्त पुलिस ने उसे रंगे हाथ दबोच लिया। आपको बता दें, रामलाल प्रजापति नाम के शख्स ने लोकायुक्त पुलिस को स्टेनो की शिकायत की थी और वो उनकी बहू की आंगनवाड़ी से में नियुक्ति के लिए घूस मांग रहा है। इसके बाद लोकायुक्त की टीम ने स्टेनो को रंगे हाथ पकड़ने का प्लान बनाया था। अगली खबर, जहां एक तरफ देश में जहां तीन तलाक का मुद्दा गरमाया हुआ है, वहीं दूसरी तरफ indore में एक भोजपुरी कलाकार को उसके पति ने सौ रुपए के स्टाम्प पर तलाकनामा भेज दिया है, लेकिन पत्नी ने इस तलाकनामे को मानने से इनकार कर दिया। और भोजपुरी एक्ट्रेस अलीना शेख का कहना है कि यह एक तरफा तलाकनामा है। वहीं अलीना ने इसकी शिकायत पुलिस से कर दी है और वहीं पुलिस ने शिकायत के आधार पर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
बहरहाल इसी तरह की मामले को लेकर तलाक देने की प्रथा को रोकने के लिए तीन तलाक बिल को 30 जुलाई यानी आज राज्यसभा में पेश किया गया था। इससे पहले लोकसभा में भारी बहुमत के साथ ये बिल पास हो गया है। अगली खबर, जहां अंतागढ़ टेपकांड के मुख्य गवाह फिरोज सिद्दीकी को लेकर राजधानी रायपुर में सोमवार आधी रात से ड्रामा शुरू हो गया है, लेकिन पुलिस ने मंगलवार दोपहर फिरोज सिद्दीकी को ब्लैकमेलिंग और फिरौती मांगने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस की टीम ने फिरोज सिद्दीकी के सिविल लाइसेंस में स्थित घर समेत तीन स्थानों पर छापेमारी कर कार्रवाई की है और इस दौरान पुलिस ने वहां से कंप्यूटर, पेन ड्राइव जैसे सामान जब्त कर लिए हैं। फिरोज की गिरफ्तारी के बाद एसपी आरिफ शेख ने बताया कि फिरोज सिद्दीकी पर एक दशमलव नौ शून्य करोड़ रुपए की उगाही के लिए धमकाने का आरोप है। इसमें से 25 लाख रुपए पप्पू फरिश्ता ने दिया, दिए थे। इसके बाद कांग्रेस नेता को धमकाया जा रहा था कि जिसकी शिकायत की गई है। बता दें, कांग्रेस नेता पप्पू फरिश्ता ने फिरोज सिद्दीकी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई थी। अगली खबर, जहां मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार आते ही कांग्रेस नेताओं की पावर देखने को मिल रही है। indore में ट्रैफिक महिला सूबेदार सोनू बाजपेयी का तबादला छतरपुर कर दिया गया है। दरअसल उनका 14 अप्रैल को मंत्री सज्जन सिंह वर्मा के भतीजे पार्षद अभय वर्मा से चालान काटने को लेकर विवाद हो गया था, जिसके बाद पार्षद अभय ने उनका तबादला कराने की धमकी भी दी थी, जिससे बा-, जिसके बाद ट्रैफिक सूबेदार सोनू बाजपेयी का कल अचानक से ट्रांसफर कर दिया गया, जो किसी भी समझ से परे है, क्योंकि ट्रैफिक अधिकारियों के ट्रांसफर नियमों की बात करें तो ट्रैफिक सूबेदारों का ट्रांसफर तीन साल में होता है, लेकिन इस महिला सूबेदार का बिना किसी वजह से ग्यारह महीने में ट्रांसफर हो गया। अगली खबर, जहां मध्य प्रदेश के अवैध रेत खनन रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। हाल ही में एक ताजा मामला सामने आया है, जहां रीवा के त्योंथर के, अ, त्योंथर में मंगलवार सुबह एसडीएम सीतारमण प्रधान के टमस नदी के किनारे छापा मारा है, जहां रेत से लदे दो ट्रकों को पकड़ा गया है। इस मामले में गौर करने वाली बात यह है कि एसडीएम ने जिस जगह पर रेत से भरे ट्रा-, ट्रैक्टरों को पकड़ा है, वो त्योंथर पुलिस चौकी से महज 50 कदम की दूरी पर है। ऐसे में पुलिस के द्वारा कार्रवाई नहीं करना खुलेआम रेत माफियों के हौसले को बुलंद कर रहा है। वहीं रेत माफियों के हौसले इतने बुलंद है कि उन्होंने सार्वजनिक स्नान घाट पर भी कब्जा कर रेत का स्टॉक रखा हुआ है। आपको बता दें, इलाके में हो रहे अवैध रेत खनन को लेकर लगातार जिला खनिज अधिकारी को शिकायत की जा रही थी, लेकिन इसके बावजूद यहां अवैध रेत खनन रुक नहीं रहा। अगली खबर, जहां मध्य प्रदेश के सभी सरकारी स्कूल के विद्यार्थियों के मन में पढ़ाई के प्रति रुचि जागृत करने के लिए स्कूल शिक्षा विभाग समय समय पर कायाकल्प करता रहा है। इसी के चलते राज्य शिक्षा केंद्र ने एक नई पहल शुरू की है, जिसमें पहली कक्षा से लेकर कक्षा आठवीं तक के विद्यार्थियों को हिंदी अंग्रेजी अखबार पढ़ाया जाएगा। स्कूलों में अनिवार्य रूप से अखबार खरीदने का और पुस्तकालय में रख, रखने पड़ेंगे। इससे विद्यार्थियों के मन में पढ़ने की रुचि भी पैदा होगी। इसके अलावा गांव कस्बों में स्कूलों में रचनाकार और कविताओं के प्रति समझ रखने वाले व्यक्तियों को स्कूल बुलाकर विद्यार्थियों से चर्चा करने का भी काम शिक्षकों को दिया गया है।
अगली खबर, जहां मध्य प्रदेश के शासकीय प्राथमिक और विद्या माध्यमिक विद्यालय रामावास के में एक बच्चे और शिक्षक सात साल से मध्य भोजन में अपने हाथों से उगाई सब्जियां ही खा रहे हैं। उन्होंने एक ऐसा किचन गार्डन बनाया है जो अन्य स्कूलों के लिए एक उदाहरण बन गया है। यह स्कूल इतना मशहूर है कि मानव संसाधन विभाग के दल को यहां अध्ययन तक करने आना पड़ा है और उन्होंने लाइव वीडियो चैटिंग के जरिए स्कूल की खूबियां और दिल्ली में बैठे अधिकारियों को भी दिखाई दिया है। इस, इसमें एक विद्यार्थियों वाले रामवासा स्कूल के प्रधान अध्यापक किशन गोपाल तिवारी का कहना है, जब स्कूल की जमीन का रिकॉर्ड देखा तो पाया कि विद्यालय में के खाते में पांच बीघा जमीन है जो नदी किनारे होने के बावजूद बंजर पड़ी है। जिसके बाद उस जमीन को समतिल समलीकरण कराया गया और फिर यहां से विद्यार्थियों और सहयोगियों को शिक्षकों संग छायादार पौधों के साथ सब्जियां भी बोई। अगली खबर, जहां धमतरी कांकेर नेशनल हाईवे पर शहर के चार किलोमीटर दूर ग्राम चिटोद में दो लग्जरी बसों में टक्कर हो गई। इस हादसे में दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई और तीस लोग घायल हो गए। घायलों में कुछ की स्थिति गंभीर बताई जा रही है। जानकारी के मुताबिक बसों की तेज रफ्तार की वजह से यह हादसा हुआ है। घटना के बाद बस में सवार यात्री घबराकर चिल्लाने लगे थे। रास्ते से गुजर रहे लोगों ने घायलों को बाहर निकाला और पुलिस और एम्बुलेंस को घटना की सूचना दी। सूचना मिलने के बाद एम्बुलेंस और पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को अस्पताल पहुंचाया। अगली खबर, जहां मध्य प्रदेश के indore में द्वारकापुरी थाना क्षेत्र में से पांच बच्चे लापता हो गए थे, जिसके बाद बच्चा चोरी के शक में क्षेत्र का माहौल गरमाने लगा था। पुलिस ने मामले को गंभीरता से देखते हुए आसपास के क्षेत्रों में बच्चों की तलाश शुरू कर दी। इसी दौरान एसआई नरेंद्र कुमार की टीम को पांचों बच्चों बच्चों की कोठी पर रंजीत हनुमान रोड मंदिर पे पूछताछ पर पता चला कि वे घर से बाहर खेल रहे थे। खेलते खेलते रंजीत हनुमान मंदिर जाने का मन बनाया और वहां चले गए। बाद में परिजनों को बुलाकर बच्चों को उन्हें सौंप दिया गया। तो ये थी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की तमाम बड़ी खबरें। ऐसी ही खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए NYOOOZ MP Chhattisgarh और साथ ही साथ फॉलो करें हमें NYOOOZ MP फेसबुक पर और साथ ही साथ डाउनलोड करें हमारा app N Y triple O Z news app.